जय माँ कामाख्या। नमस्कार साधकों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। साधकों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक मासिक धर्मशास्त्र से अद्भुत एवं अनोखा टोटका। साधकों, इस टोटके का नाम है योनि रक्त और पुरुष के बाल से करे वशीकरण। साधकों, इसका पहला भाग मैं अपने वीडियो पे अपने चैनल पर पहले डाल चुका हूँ। काफ़ी महिलाओं को, काफ़ी बहनों को इससे फ़ायदा हुआ है। काफ़ी महिलाओं का, युवतियों का हमें कॉल एवं मैसेज प्राप्त हुए कि उनका काम इस विधि से हो गया। कुछ महिलाओं के काम इस विधि से नहीं बन पाए, कुछ इसे समझ नहीं पाई है। तो आज मैं आपको रति कामिनी शास्त्र से मासिक धर्म विधि की विधि नंबर ग्यारह आपको बताने जा रहा हूँ। साधकों, इस विधि का जो टाइटल है वो इस प्रकार है, मासिक धर्म रक्त एवं पुरुष के बाल से करे वशीकरण। साधिकाओं, जिन स्त्रियों के पति अन्य किसी महिलाओं के संपर्क में हैं या अविवाहित स्त्रियां किसी पुरुष को चाहती हैं, उससे विवाह करना चाहती हैं, तो वह इस टोटके का उपयोग कर कर अपनी इस इच्छा एवं कामना एवं समस्याओं का समाधान कर सकती है। साधिकाओं, होली का त्यौहार आने वाला है। होली के त्यौहार पर अगर आप मेरे बताए द्वारा टोटके को उसी तरह कर लेते हैं जिस तरीके से मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो आप मानोगे नहीं, आपको अचंभित करने वाले परिणाम प्राप्त होंगे। साधिकाओं, वैसे ये टोटका आप बगैर होली के समय में भी कर सकते हैं, लेकिन होली के समय में कुछ अद्भुत चमत्कारी शक्तियाँ विद्यमान रहती हैं। उनके साथ आप जब इस टोटके का इस्तेमाल करते हो तो आपको परिणाम बहुत ही सुखमय मिलेंगे। चलिए साधिकाओं, मैं आपको बताता हूँ ये टोटका आपको कब एवं कैसे करना है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरी जानकारी आपको वीडियो में प्राप्त होगी। साधिकाओं, अगर आपका पति किसी अन्य स्त्री के संपर्क में है, अगर कोई अविवाहित युवती इस विधि को कर रही है तो उसे अपने प्रेमी के शरीर का बाल लेकर आना होगा, ठीक है। और आपको बाल अपने माहवारी के समय से पहले ही प्राप्त करना होगा। अब आपको करना क्या है, कब करना है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। साधिकाओं, आप जिसे चाहती हो या विवाहित स्त्री अपने पति को काबू में करने के लिए इस टोटके का इस्तेमाल करें, इसका गलत उपयोग कतई ना करें। अब आपको करना क्या है, आपको उस व्यक्ति एवं इंसान का बाल लेके आना जिसको आपको काबू में करना है। बाल लेने के बाद में आपको जब माहवारी आए उससे पहले इस बाल पर कुछ विधि करनी होती है जो इस प्रकार है, आप ध्यान से सुनिएगा। आपको उस बाल को हल्दी से साफ करना है। हल्दी के पानी में उस बाल को तब तक डुबो के रखना है जब तक आपको माहवारी ना आए। जिस दिन आपको माहवारी आई, मेरे कहने का मतलब है प्रथम प्रवाहित योनि रक्त जब आपको निकले उस समय आप जो कपड़ा या पेड यूज़ करती है तो उस पेड को लगाने से पहले आपको उस पेड पर उसी हल्दी के पानी के चार छींटे लगा देने हैं जिसमें आपने उस बाल को भिगो कर रखा है। और आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है सात बार। मंत्र इस प्रकार है, जो गौर से सुनिएगा।
ओम क्लीम मम वश्य अमुक करू। यहाँ अमुक के स्थान पर आपको उस व्यक्ति का नाम बोलना है जिसको आपको वश में करना है, काबू में करना है। फिर आपको जो माहवारी के समय जो आप कपड़ा या पेड़ लगाते हैं उस पेड़ पर आपको उस बाल को लगाना है। ध्यान रखिएगा, बाल वापस भी आपको मिलना चाहिए, तो इस तरीके से लगाइएगा कि वो खो ना जाए। आपको लगाने के बाद में उस दिन लाल वस्त्र धारण करने, ये बात ध्यान रखना कि आपको उस दिन लाल वस्त्र ही धारण करने हैं। हो सके जब तक आप लाल साड़ी, लाल सूट, अगर ये आपके पास नहीं है तो आप जो ब्रा पेंटी यूज़ करती है वो भी लाल पहन सकती हैं। लाल पहनने के बाद में आपको उस दिन जो पीरियड पैड आप लगाते हो उसे जब आप बदलें तो वह बाल उसी स्थान पर होना चाहिए और उसे आपको संभाल कर कपड़े सहित रखना है। अगले दिन जब आप अपना कपड़ा या पैड चेंज करें तो उस बाल को वापस उसी स्थान पर लगा दें जिस स्थान पर आपने पहले लगा रखा था। जब तक आपको माहवारी आए आपको यह प्रक्रिया करनी है और यह मंत्र का उच्चारण सात बार आपको रोजाना करना है। जिस दिन आप साफ हो जाएं, आपको माहवारी ख़त्म हो जाए, तब आपको उस बाल को वापस लेना है और उसी हल्दी के पानी में डाल देना है जिसमें आपने डाल रखा था। फिर जो पहला शनिवार या बुधवार अगर आता, अगर आप होली पे कर रहे हो तो होली का दहन वाले दिन करना है, अगर होली पे नहीं कर रहे हो तो आप शनिवार या बुधवार के दिन इसको कीजिएगा। आपको उस व्यक्ति के पाँव पर या उसके सर पर यही हल्दी का पानी डाल देना है जो आपने इसमें बाल भिगो रखा है। लेकिन डालने से पहले आपको रात्रि में एक पूजा करनी होगी इस बाल की और उस कपड़े की जो आपके माहवारी का कपड़ा था। आपको पूजा करने करते समय कुछ सामान लेने जो इस प्रकार हैं। आपको लाल रंग का आसन लेना है, एक तांबे की कटोरी लेनी है, उसी कटोरी में आपको उस वो हल्दी का पानी एवं बाल डालना है, सात लौंग, सात इलायची, तीन चमेली के फूल लेने हैं और आपको इन सब के सामने बाल खुले कर कर एक साधना करनी है रति कामिनी की। वह साधना करते समय आपको एक हज़ार एक मंत्रों का उच्चारण करना होगा, क्योंकि एक हज़ार आठ मंत्रों के जाप होते हैं, लेकिन सात मंत्र जो आपने जप कर लिए वो इसमें ही काउंट होंगे। तो एक हज़ार एक बार आपको उसी मंत्र का जप करना है और मंत्र का जप करने के बाद में उसी स्थान पर आपको सोना है। सोने के बाद में सुबह सूर्योदय से पहले आप स्नान करके जो बाल लगा हुआ हल्दी का पानी है, जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं, जिसको आप काबू में करना चाहते हैं, उसके नहाने के पानी में या उसके शरीर पे किसी भी प्रकार अगर आप उसके छींटा लगा देते हैं तो महिलाएं, साधिकाओं, युवतियों, आप मानोगी नहीं, वह व्यक्ति आपके तुरंत आपके काबू में होने लगेगा। जो आपकी मनवांछित इच्छा है वह अपने स्वतः ही मुंह से बोलेगा।
अन्य किसी भी जानकारी या समस्या के समाधान के लिए आप हमारे गुरुजी से संपर्क कर सकते हैं। इस टोटके को करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जो इस प्रकार है। ये टोटका आपको एकांत में करना है, जब ये आप करें तो आपको देखने वाला कोई ना हो। दूसरा, ये टोटका आप जब करें तो जब तक किसी अन्य को ना बताए तब तक आपका कार्य न हो जाए, क्योंकि ये टोटके होते हैं, टोटके बताने से टूटते हैं। जय माता दी, धन्यवाद साधकों। अगर वीडियो पसंद आए, आपको फ़ायदा हो तो हमें कमेंट या मैसेज करके ज़रूर बताइएगा। जय कामाख्या माँ।